नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आज मेरे पास एक charger आया है जो कि हमारा ये पाँच वोल्ट तीन दशमलव चार एम्पियर का है। ये पूरी तरह से डेड है और इसकी हालत भी आप देख सकते हैं बहुत ख़राब है। लेकिन भाई जब कोई बनाने के लिए दे देता है तो हमको तो बनाना है, चाहे उसका बॉडी टूटा हो या फूटा हो, हमसे उसको कोई मतलब नहीं है। बस इसको ऑन करके देना है। ऑन होता है कि नहीं होता इसकी भी कोई गारंटी नहीं होती है। तो आइए आज की इस वीडियो में हम लाइव इसको रिपेयर करने वाले हैं। वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा और वीडियो पसंद आए तो भाई वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। और मैं उम्मीद करता हूं कि इस वीडियो को देखने के बाद अगर आपके पास भी घर पे कुछ इस तरह का charger पड़े होंगे या फेंके होंगे तो इस वीडियो को देखने के बाद आप उसको ईजिली रिपेयर कर लेंगे। तो यहाँ दोस्तों कोई किसी भी तरह का charger हो, उसका जो खोलने का मेथड ऐसा नहीं कि मैं जिस तरह से इसको खोलूँगा उसी तरह से आपका भी खुलेगा। आपका कुछ खोलने का उसका तरीका अलग हो सकता है। क्योंकि ये हमारा पहले का देखिए ये रिपेयर किया हुआ है, चिपकाया क्या हुआ हुआ है, ठीक है, ये चिपका हुआ है। तो बस इसे खोलने के लिए हमें ज़्यादा मशक्क़त नहीं करना है। कोई भी एक टूल लेना है और टूल लेके यहाँ देखिए इस तरह से पूरा ये चिपका है, मैक्सो बांड से चिपकाया हुआ है। तो बस इसको हल्का सा यहाँ किसी तरह से पुश करके और हम इसको आसानी से खोल लेंगे। क्योंकि इसके लाक तो टूटे हुए हैं तभी ये यहाँ मैक्सो बांड से चिपकाया गया। देखिए इस तरह से। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमने charger को खोल दिया और खोलने के बाद यहाँ पे हमको कुछ इस तरह से इसका किट देखने को मिल गया। यहाँ पे जो इसको पिने हैं, पिनों को पहले ही आपस मतलब हटा के और जंपर मार के यहाँ पे चलाया जा रहा है, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे क्या है कि सबसे पहले हम इसको यहाँ से डिसकनेक्ट कर देते हैं, क्योंकि हमारा जो ये बॉक्स है इसको हटा देते हैं यहाँ से। ये हमारा हट गया। अब यहाँ पे जब आपका charger डेड है तो सबसे पहले क्या चेक करना होता है, देखिए यहाँ आपको अगर कुछ यहाँ वीडियो में देखने के बाद मतलब समझ में आ रहा हो तो आप कमेंट करिए कि यहाँ क्या आपको जला हुआ नज़र आ रहा है। तो दोस्तों यहाँ आपने देखा होगा कि यहाँ पे हमारा जो यहाँ रजिस्टर लगा हुआ देखिए इसके चिथड़े उड़ गए हैं। एक साइड से देखिए इधर कलर उलर है, एक साइड से यहाँ पे कलर वगैरह नहीं है। तो ये ख़राब हो सकता है, लेकिन ये हमारा मल्टीमीटर से चेक करने के बाद ही क्लियर होगा कि हमारा ये ख़राब है या नहीं ख़राब है। तो मल्टीमीटर लेंगे और बजर मोड में इसको हम सेट कर लेंगे। बजर मोड में सेट करने के बाद सबसे पहले इस रजिस्टर को ही हम चेक करेंगे, ठीक है। ये रजिस्टर हमारा बीप का साउंड देता है, अगर बीप का साउंड नहीं देता है तो ये रजिस्टर हमारा ख़राब है। तो जैसा कि देख सकते हैं रजिस्टर हमारा कोई भी वैल्यू हमको नहीं दे रहा है, कोई भी बीप नहीं दे रहा है, तो ये हमारा ख़राब है। इसको हम यहाँ से सबसे पहले निकाल देते हैं।
दोस्तों जो चीज़, जो पार्ट आपको ख़राब नज़र आ रहा है उसको निकाल लीजिए, और हो तो अगर उसमें उल्टा सीधा या उस तरह का कोई प्रॉब्लम हो तो उसको आप तुरंत लगा दीजिए, नहीं तो उल्टा सीधा कोई प्रॉब्लम नहीं तो आप उसको ऐसे छोड़ दीजिए निकाल के, और बाकी पार्ट को आप चेक करिए। अब इसके बाद जो यहाँ सप्लाई हमारी इससे आगे जब बढ़ती है, यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ से हमारा सीधा एक हमारा एसएमडी डायोड पे गया और ये सप्लाई एसएमडी डायोड पे, यहाँ से हमने जो रजिस्टर लगा के सप्लाई यहाँ पे एसएमडी। ये हमारा ब्रिज रेक्टिफायर जो है एसी को डीसी में करता है। इसको चेक करने के लिए यहाँ पे आप मल्टीमीटर को इस तरह से लगाएंगे तो जो प्राइमरी साइड और सेकेंडरी साइड, इस तरह दोनों का चेकिंग अलग होता है। प्राइमरी साइड का जब चेक करेंगे तो दोनों लेग को तो ये कोई भी रीडिंग नहीं देगा, चाहे आप मल्टीमीटर का पार्ट पलट लेंगे फिर भी यहाँ कोई रीडिंग नहीं देगा, ठीक है। तो यहाँ हमारा ये ओके है। अब इसको सेकेंडरी में चेक करने के लिए अगर ये आपका एसएमडी डायोड सही है तो आपको एक साइड से रीडिंग देगा और दूसरे साइड से रीडिंग नहीं देगा। तो यहाँ देखिए एक साइड से कोई रीडिंग नहीं दे रहा है और दूसरे साइड से मल्टीमीटर पार्ट पलट के हम चेक करेंगे तो यहाँ पे रीडिंग मिल रहा है। अगर दोस्तों यहाँ पे आपको रीडिंग न आके बीप का साउंड सुनाई देता है यहाँ पे, तो इसका मतलब है हमारा ये या तो एसएमडी डायोड में शॉर्टिंग है या फिर हमारे आगे जो सर्किट यहाँ पे लगी हुई हैं इन सर्किट में कोई फुल शॉर्टिंग है। तो फुल शॉर्टिंग है इसी नाते यहाँ पे बीप का साउंड देता है, लेकिन यहाँ पे हमको कोई भी बीप साउंड नहीं दे रहा है, इसलिए हमें यहाँ पे आगे अभी कुछ चेक करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपको यहाँ बीप का साउंड देता है तो आपको एसएमडी डायोड को चेक करना होगा। यहाँ पे जो आपका फिल्टर मैंने मेन कैपेसिटर लगा हुआ है इसको चेक करना होगा, ठीक है। और अगर ये भी आपका सही है तो उसके बाद यहाँ पे जो मेन आईसी है इसका लगा हुआ है ये आपका आईसी शॉर्ट हो सकता है। इतनी चीज़ों के कारण यहाँ बीप का साउंड आपको देखने को मिल सकता है, लेकिन हमारे इस किट में कोई बीप का साउंड नहीं मिल रहा है। तो अभी हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम दूसरा फ्यूज ये लगाएंगे, यानी जो हमारा रजिस्टर है इसको हम दूसरा यहाँ पे लगाएंगे और फिर हम इसको सप्लाई दे के चेक कर लेंगे। अगर सप्लाई हमारा ओके हो जाता है तो कोई बात नहीं, नहीं होता है तो उसके बाद कुछ हम इसमें खोजने की कोशिश करेंगे। तो यहाँ पे हमारा देखिए ये ब्रिज रेक्टिफायर जो इसमें लगा हुआ है, एक चीज़ मैं बता दूं, यहाँ पे जो हमारा ये ब्रिज रेक्टिफायर लगा हुआ छोटा सा चार फोर लेग का, ये आपको इस तरह का आपको अलग-अलग सर्किट में देखने को मिल सकता है। जैसे कि यहाँ देख सकते हैं चार डायोड लगे हुए हैं, ये चारों डायोड भी हमारा वही काम करता है जो हमारा ये छोटा सा ये हमारा ये ब्रिज रेक्टिफायर काम करता है, ठीक है। ये भी ब्रिज रेक्टिफायर वो भी, लेकिन ये बड़ा है थोड़ा, ये हमारा स्मॉल छोटे सर्किटों में लगाने के लिए इसका इस्तेमाल बहुत ज़्यादा किया जाता है। तो दोस्तों यहाँ रजिस्टर हमें चूँकि हमारा तीन एम्पियर का charger है तो यहाँ पे हमें एक वाट का रजिस्टर लगाना होगा, वो भी आप दस ओम से लेके और सौ ओम तक के बीच का कोई भी लगा सकते हैं। तो मेरे पास जो दस ओम का भी नहीं है, मेरे पास जो इस समय रजिस्टर है वो है थ्री टू पॉइंट टू ओम का। यहाँ देख सकते हैं मेरे पास जो यहाँ रजिस्टर है वो टू पॉइंट टू ओम का, ठीक है। तो कोई दिक्कत नहीं है, चल जाएगा। आपका एक ओम का होगा तो भी चल जाएगा। अब इसको लगाने में देखिए दोस्तों कोई प्लस माइनस नहीं होता है, आप जिस साइड से चाहें उस साइड से इसको लगा सकते हैं, ठीक है। यहाँ कोई भी प्लस माइनस का लोचा नहीं है। इसको जहाँ था आपको ठीक उसी तरह से यहाँ पे लगा देना होगा। देखिए इस तरह से लगा के और फिर हम इसको अच्छी तरह से सोल्डरिंग कर लेते हैं। दोस्तों यहाँ पे सोल्डरिंग हमने कर दिया है। अब इसके एक्स्ट्रा लेग को हम यहाँ से कट कर लेंगे। अब कट करने के बाद अब हम यहाँ पे चूँकि डायरेक्ट तो बांधेंगे नहीं, तो हमें क्या करना है, बाहर से एक एक्स्ट्रा वायर लेके और प्लग लेके यहाँ इस तरह से हमें यहाँ प्लग ले लेना है और इसके दोनों पॉइंट पे यहाँ पे हमें सोल्डरिंग कर लेना है, ठीक है। चूँकि हम अगर उसमें charger में फिट कर देंगे तो यहाँ वोल्टेज हम नहीं चेक कर पाएंगे और अगर ख़राब होगा तो फिर हमें वहाँ से खोलना पड़ेगा। इस तरह से यहाँ पे दो जंपर आप मार के और प्लग लगा हुआ और इसको सीरीज लाइन में चेक करिएगा, कभी भी डायरेक्ट लाइन में मत लगाइएगा रिपेयर करते वक्त, नहीं तो थोड़ा मोड़ा कहीं शॉर्टिंग हुआ तो पूरा आपका जल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ देखिए मैंने यहाँ अपना सप्लाई इसको सीरीज लाइन से दे दिया है और सीरीज लाइन से सप्लाई देते ही हमारा यहाँ पे देख सकते हैं इंडिकेटर यहाँ जलने लगा। तो इंडिकेटर जलने लगा। अब ऐसा नहीं है कि यहाँ आपका मतलब एक्यूरेट वोल्टेज हो सकता है। आपको यहाँ क्या करना है, सबसे पहले मल्टीमीटर से यहाँ चेक कर लेना है कि आपका वोल्टेज प्रॉपर बन रहा है या नहीं बन रहा है, क्योंकि कभी-कभी ऐसा होता है कि कोई charger का वोल्टेज ज़्यादा है और आप डायरेक्ट मोबाइल में लगा दिए, पता चला आपका मोबाइल ही ख़राब, दस बीस रुपये का इसमें कमाई नहीं है, उसके बाद वहाँ आपका मोबाइल ही ख़राब हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए इसके जो पॉइंट हैं, यहाँ एक चीज़ मैं दिखा दूँ, क्योंकि अगर यहाँ पे आप नहीं चेक कर पाते हैं तो इसमें आपको चेक कहाँ करना है, इसका जो यहाँ कैपेसिटर एक लगा हुआ है देखिए इस तरह से, ये आपका 470 यूएफ 10 वोल्ट, ठीक है, ये कैपेसिटर लगा हुआ है, इधर भी एक कैपेसिटर लगा हुआ है, इनमें से किसी एक कैपेसिटर को आपको चेक कर लेना होगा, ठीक है। दोनों आपका पैरेलल में लगा हुआ है। तो यहाँ प्लस माइनस, यहाँ देखिए माइनस जो सिंबल इधर लगा हुआ है ये इधर माइनस होगा और दूसरे साइड में प्लस होगा। तो यहाँ फिर से लगा देते हैं और मल्टीमीटर को डीसी 20 वोल्ट के रेंज में रख के और यहाँ मैं वोल्टेज चेक कर लूँगा कि यहाँ 5 वोल्ट हमारा प्रॉपर बन रहा है या नहीं बन रहा है। तो देख सकते हैं यहाँ हमको जो वोल्टेज मिल रहा है पाँच दशमलव जीरो तीन जीरो चार, यानी एक्यूरेट वोल्टेज है, कोई वोल्टेज का प्रॉब्लम नहीं है। बस अब हमें इसमें किसी मोबाइल में लगा के चेक कर लेना है, ठीक है। तो यहाँ सप्लाई निकाल देते हैं, क्योंकि आप सप्लाई लगे हुए इसमें हाथ नहीं लगाएंगे। इस साइड में आप लगा सकते हैं, इस साइड में मत लगाइएगा, ये प्राइमरी में बहुत ज़्यादा वोल्टेज होता है और सेकेंडरी में कम वोल्टेज होता है। तो सेकेंडरी में लगा सकते हैं, प्राइमरी में नहीं लगा सकते हैं हाथ।
तो यहाँ दोस्तों देखिए हमारा अब charger ये बिल्कुल वर्क कर रहा है, अच्छी तरह से हमारा काम करने लगा। तो दोस्तों इस वीडियो को देखने के बाद देखिए अगर आपके पास कोई इस तरह का charger फेंका पड़ा होगा तो आप इसको ट्राई कर सकते हैं। बस ट्राई करते वक्त आप सावधानी यही रखिएगा कि वोल्टेज देके यहाँ पे हाथ मत लगाइएगा, क्योंकि यहाँ बहुत ज़्यादा आपको करंट लग सकता है। वीडियो पसंद आया हो तो एक वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।